आओ बच्चों देखते हैं हिंदी माध्यम में पहली बार असमान वृत्तीय चाल जेई एडवांस्ड वर्जन। देखो मैं बता रहा हूं हिंदी माध्यम के लिए पहली बार आपको देखने को मिलेगा। बहुत डिटेल्ड एनालिसिस है, मैथमेटिक्स की डिटेल में बातचीत है, लेकिन हमें सब सीखना है बच्चों। हमें एक अच्छी अध्ययन का स्तर ला के खड़ा करना है और इस मेहनत को, इस मेरे प्रयासों को आप लोग ही आप लोग ही कर सकते हो ऊपर। तो इसको जरूर वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी ये नॉलेज पहुंचे, उनको भी पता चले कि कंटेंट हिंदी में भी है, कोई कर रहा है जो हिंदी में कर रहा है सारी चीजें, ये भाषा की जो दूरियां हैं इसको खत्म कर रहा है। तो आइए बाकी बातचीत बाद में कर लेंगे, पहले इस सब्जेक्ट को देख लेते हैं कि कैसे देखा जा सकता है डिटेल्ड एनालिसिस। आओ तो सबसे पहले बच्चों बात करते हैं वेग की। भाई त्वरण तो ही निकालना है आपको। अगर कोई वस्तु असमान वृत्तीय चाल में है, यानी कि इसका मतलब ये है कि इसका जो वेग का परिमाण है वो भी परिवर्तित हो रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में क्या होगा इसका त्वरण। मैं बात कर रहा हूं रेखीय त्वरण यानी कि लीनियर एक्सेलरेशन, ना कि कोणीय त्वरण की। तो देखिए वेक्टर ए निकालना चाहते हैं भाई, ये ठीक है, dv vector by dt ये आ गया। तो अब v बराबर हमने पढ़ा था omega cross r, where omega जो है बच्चों आपका, जहां पर ओमेगा कोणीय वेग और r उसका स्थिति सदिश है, जो कि ये रहा, इस तरीके से चल रहा है ये पथ पर, तो कोणीय वेग आपका इधर की तरफ है, ये रहा कोणीय वेग की दिशा, ऐसे समझिए। ठीक है बच्चों, तो यहां तक की बात हो गई ओमेगा क्रॉस आर। अब जब मैंने बार बार जब मैंने आप लोगों को ये अवकलन भौतिक कक्षा 11 गणित, भौतिक गणित कक्षा 11 में playlist में अवकलन पढ़ाया था, मैं एक बार आपसे बार बार कहता था जिस तरीके से प्रोडक्ट रूल मैंने आपको बताया है, यानी कि प्रोडक्ट ये किन्हीं दो अगर फलों का गुणनफल है, यानी कि किन्हीं दो फंक्शंस का अगर आपके पास प्रोडक्ट दे रखा है तो उनका डिफरेंशिएशन यानी कि अवकल गुणांक कैसे निकालते हैं, वही रूल का यहाँ पे इस्तेमाल कर लेंगे। पहले v की वैल्यू रख देते हैं omega cross r by D T. तो सबसे पहले क्या रखेंगे, पहले वाले का अवकलन, दूसरे वाले को ऐसे ही रहने दो, क्रॉस प्रोडक्ट है, वेक्टर का हम अवकलन कर रहे हैं बच्चों, फिर दूसरे वाले का अवकलन पहले वाले को ऐसे ही रहने दो। ये क्या हो गया आपका, ये ये तो कोणीय वेग परिवर्तन की दर है, जिसे आप कोणीय त्वरण अल्फा बोलते हो। तो देखो मैंने लास्ट वीडियो में ही बताया था, देखो अल्फा क्रॉस आर बोला था टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आ जाता है। सर कैसे, अल्फा की डायरेक्शन ये देखो, क्रॉस आर करोगे वेग की दिशा में त्वरण का ये घटक है, भाई त्वरण का घटक तो ये है ये, तो इसे क्या बोलते हैं, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बोलते हैं। ध्यान से देखो सारी बातें बच्चों। तो ये बात हमें समझ में आ गई, भाई ये टेंजेंशियल कंपोनेंट आ गया, त्वरण का स्पर्शीय घटक आ गया। ये क्या चीज हो गई, omega ये क्या है? स्थिति परिवर्तन की दर। स्थिति परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? वेग। तात्क्षणिक दर है ये, तो ये तात्क्षणिक वेग आ गया भाई, बहुत बढ़िया, ओमेगा क्रॉस वी, वेग आ गया, ये वेग हो गया D R by D T. लेकिन वेग बराबर तो ये है, तो अगली लाइन में क्या लिख सकते हैं? Alpha cross R plus omega cross omega cross R. ये चीज हो गई। ये क्या हो गया? कोई परेशानी की बात नहीं। देखो मैं आपको एक सूत्र बताता हूं। जब आपके पास A cross B cross C दे रखा हो तो क्या होता है वो? A dot C vector B minus A dot B vector C. बस ये वाला सूत्र यहां लगा दो। तो ए डॉट सी, देखो यहां पे क्या लिखेंगे? Alpha cross cross R plus omega dot C क्या है? आर है यहां पर, गुणा में v की जगह ओमेगा आ गया, ओमेगा वेक्टर। फिर क्या? Minus A dot B omega dot omega, और साथ में बच्चों क्या आ गया? गुणा में आर। अब देखो ओमेगा कहाँ है, ओमेगा कहाँ है, ओमेगा ये है, आर कहाँ है, ये है, बीच में कोण कितना है? 90। यदि दो सदिश आपके लंबवत होते हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट, उनका अदिश गुणन शून्य हो जाता है। तो हमने ये जीरो कर दिया, zero minus omega dot omega, omega square R vector. अच्छा कैसे? क्योंकि ओमेगा आर के लंबवत है इसलिए। तो देखो क्या सेम चीज आ गई जो अभी पढ़ा था। ये आपका टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ये आपका नॉर्मल एक्सेलरेशन जो केंद्र की तरफ है, तो आपका देखो वही चीज आ गई। ये है इसकी कंप्लीट मैथमेटिकल डिटेल्स जो हमने अभी डिस्कस करी है असमान वृत्तीय चाल की। तो बहुत अच्छे से समझिएगा बच्चों, बहुत मेहनत से समझिएगा इसको, पूरा टाइम दीजिएगा।